इंडोनेशिया के बाद दुनिया में पाम तेल के दूसरे सबसे प्रमुख उत्पादन एवं निर्यातक देश मलेशिया पर अल नीनो का प्रभाव दिखाई पड़ने लगा है। वहां इस महत्वपूर्ण वनस्पति तेल के उत्पादन में गिरावट आने लगी है। सरकारी संस्था मलेशियन पाम oil बोर्ड द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों से पता चलता है कि नवंबर के मुकाबले दिसंबर 2023 के दौरान देश में crude पाम तेल का उत्पादन तेरह दशमलव तीन एक प्रतिशत घटकर पंद्रह लाख पचास हजार सात सौ सत्तानवे टन पर अटक गया और दिसंबर के अंत में वहां इसका बकाया अधिशेष स्टॉक भी नौ दशमलव चार तीन प्रतिशत गिरकर ग्यारह लाख सत्तानवे हजार नौ सौ उनतालीस टन रह गया। दूसरी तरफ प्रोसेस्ड पाम तेल का स्टॉक एक दशमलव दो तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ दस लाख तिरानवे हजार दो सौ अट्ठाईस टन पर पहुंच गया है। प्रोसेस्ड पाम तेल में मुख्यतः आरबीडी पामोलीन एवं रिफाइंड पाम तेल शामिल है। मलेशियन पाम oil बोर्ड की रिपोर्ट से पता चलता है कि नवंबर की तुलना में दिसंबर 2023 की समाप्ति पर मलेशिया में पाम तेल का कुल बकाया अधिशेष स्टॉक चार दशमलव छह चार प्रतिशत गिरकर बाईस लाख इक्यानवे हजार एक सौ सड़सठ टन रह गया। सप्ताह के दौरान मलेशिया में पाम कर्नेल तेल का कुल अधिशेष स्टॉक भी छह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत गिरकर चार लाख बीस हजार चार सौ अठहत्तर टन पर आ गया। मलेशियन पाम oil बोर्ड की मासिक रिपोर्ट के अनुसार मलेशिया से दिसंबर 2023 में तेरह लाख चौंतीस हजार चार सौ इकतालीस टन पाम तेल उत्पादों का निर्यात हुआ, जो नवंबर के कुल शिपमेंट से पाँच दशमलव एक दो प्रतिशत कम रहा। इसी तरह मलेशिया में विदेशों से इस अवधि में पाम तेल का आयात भी सात दशमलव आठ सात प्रतिशत घटकर छत्तीस हजार पाँच सौ तिहत्तर टन पर अटक गया। भारत और चीन मलेशियाई पाम तेल के दो प्रमुख खरीदार हैं। इसके अलावा कई अन्य देश भी वहां से अच्छी मात्रा में इसका आयात करते हैं। उत्पादन एवं अधिशेष स्टॉक में आई गिरावट का मलेशियाई पाम तेल के वायदा मूल्य पर आंशिक रूप से सकारात्मक असर पड़ सकता है और इसके बेंचमार्क भाव में थोड़ा सुधार आ सकता है। Bureau report, Market Times TV.